दोस्तों, आपने आज से पहले बटर चिकन की तो बहुत सारी रेसिपी देखी हैं इंस्तें बटर चिकन, रेस्ट्रो जैसा बटरे funded sub Video लेकिन यह जो क्रेवी की रेसिपी है ना दोस्तों. यह इंटरनेट पे कहीं नहीं है दोस्तों वैसे तो बटर चिकन में मकनी ग्रेवी में तंदूरी चिकन को मिलाया जाता है लेकिन इस रेस्पी में हम कुछ अलग ही करेंगे आप एक कड़ाई लेना उसमें थोड़े खड़े मसाले डालना लैसुन डालना एक प्यास डालना और इन चीजों को बस हलक असा रोस्ट कर लेना ज्यादा भुनना कुछ नहीं है यहाँ पर दोस्तों सिर्फ कच्चापन निकालना है प्यास से लैसुन से और मसाले हलके से गरम हो जाए बस इतना ही हमें करना है फिर आप यहाँ पर टमाटर डाल देना काफी सारे टमाटर हैं दोस्तों लगबग 5 के आसपास है ध्यान देना दोस्तों इस रेस्पी में बिलकुल भी देसी टमाटर का यूज मत करना यहाँ पर हाइब्रेड यानि कि वो जो सालेड वाला टमाटर होता है उसी का ही यूज करना उसके साथ साथ आप नमक डालना, थोड़ी सी चीनी डालना, कश्मीरी लाल मिर्च डालना और अद्रक के साथ-साथ धनियागी डंठर डालना बटर चिकन मीठा मीठा इतना अच्छा तो नहीं लगता, थोड़ा सा चटपटा स्पाइसी हो तो मज़ा आता है तो यहाँ पर दो हरी मिर्चे डालना और सुखी लाल मिर्चे डालना बिना काजू के तो मखनी ग्रेवी नहीं बनेगी इन टोटल इन सब चीजों के साथ 50 ग्राम आपको काजू डालने होंगे दोस्तों अगर दोस्तों आपको ग्रेवी में कच्चा पन बिल्कुल नहीं चाहिए तो टमाटर को आपको भुनना बहुत ज़रूरी है हलके से सॉफ्ट होने चाहिए टमाटर तभी मखनी ग्रेवी में बालन्स बनता है और चीनी क्यों डाली? चीनी दोस्तों इसलिए डाली है ताकि टमाटर की खटास को बैलन्स करा जा सके और तभी मैंने आपसे बोला था कि यहाँ पर देसी टमाटरों का यूज़ मत करना तो दोस्तों यह तो हो गए बेसिक इंग्रेडियंट्स जो आपको मखनी ग्रेवी बनाने के लिए चाहिए लेकिन इसमें एक चीज जो है वो डालनी बहुत ज़रूरी है जो कि बटर चिकन का स्वाद बिल्कुल डिफरेंट लाके दे वो है दोस्तों चिकन अब बटर चिकन में बेसिकली फ्लेवर्स क्या होते हैं मखनी सॉस और तंदूरी चिकन के लेकिन मैं इस रेस्पी में तंदूरी चिकन नहीं डालने वाला दोस्तों मैं कुछ ऐसा करूंगा जिससे वो बटर चिकन वाला टेस्ट खुश्बू तो आ जाएगी लेकिन आपको तंदूरी चिकन मनाने ही कोई जरूरत नहीं पड़ेगी चिकन के जितने भी लेक पीस होंगे उनमें आप ऐसे कट लगाना बिल्कुल मत भूटना और ऐसे जब हम नमक में पकाएंगे तो चिकन के अंदर तक पूरा फ्लेवर आएगा तो इसी पूरी है ताकि आपकी ग्रेवी का एक्दम बढ़िया टेस्ट आए जब आप इस स्टेज पर आ जाओ कि टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए और चिकन हलका सब भुन जाए तो अब आप यहां पर एक कप तक पानी डालना और धक कर टाइमर लगाकर जी हां बिल्कुल ट जेलिटिन रिलीस करेगा और तो और चो मसाले हैं वो धीमी धीमी आज पर अपना सारा फ्लेवर छोड़ेंगे और यही है दोस्तों वो इंपोर्टन चीज जिससे ग्रेवी का स्वाधी बिल्कुल अलग आएगा दस मिनट बाद जब धकन खोलोगे तो आप खुदी देखन कि चिकन भी पक चुका होगा और प्यास टमाटर भी अच्छे से गल चुके होंगे तो अब आता है बड़ा important step कि अब आपने चिकन को यहाँ पर ग्रेवी से निकाल देना है अलग रख देना है दोस्तों और अगर by chance प्यास या धनिया या कुछ अटका रह जाता है चिकन मे तो उसको आप फिर से वापस ग्रेवी में डाल देना इस टाइम पर इस ग्रेवी में जो खड़े मसाले हैं जैसे कि बड़ी इलाइची तेज पत्ता इनको जरूर निकाल देना लेकिन छोटी इलाइची को इसी ग्रेवी में रहने देना उसको हम पीस देंगे मकनी सॉस के स अब ये देखो दोस्तों आप ध्यान से देखो ये जो gravy है इसके उपर एक छोटे-चोटे तेल के दाने से आ गए है हमने इतना तेल तो डाना नहीं था लेकिन तब भी इतने सारे छोटे-चोटे दाने ऊपर पूरे settle हो रहे है ये है दोस्तों चिकन का flavor और चिकन का fat और अग से इसको ठंडा होने देना और फिर मिक्सी में पीशना बाकी जल्द बाजी है तो आप बरब डाल सकते हूं और मैं आपको अब चिकन भी डिखा देता हूं तो इस रेस्पी में ये गारेंटी तो है कि चिकन एकदम सौफ्ट और नरम बन कर आएगा अब जरा हमारी गरेवी की गारेंटी भी ले लेते हैं आपको क्या करना है कि इस कड़ाइ में से सारी चीज़े निकालनी है मिक्सी में डालनी है और एकदम फाईन पेस्ट बनाना है आगे continue करने से पहले मैं आपको पहले ही बता दू कि मैं कड़ाई में recipe continue नहीं करने वाला मैं लगन में करने वाला हूँ क्योंकि दिखने में बहुत अच्छी लगती है और butter chicken की feel भी तो आएगी न तो इस लगन में आप सबसे पहले अब तेल डालना तेल इसलिए डाला है मक्षन को जलने से बचाने के लिए और थोड़ा खुल के मक्षन डालना साथ में एक बड़ा चम्मच अद्रक लसन का पेस्ट और इस अद्रक लसन के पेस्ट को roast करना यानि की भुनना बहुत जरूरी है थोड़ा सा भुनने के बाद आप यहाँ पर एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का डालना साथ में 1 फूर्ट की स्पून हल्दी पाउडर कर डालना बहुत थोड़ा सा नहीं तो पीला पीला बटर चिकन बन जाएगा दोस्तों अब यह स्टेप जरूर करना दोस्तों मिक्सी में जो पेस्ट है उसको अच्छे से चान कर इस लगन में डालना चानना बहुत जरूरी है दोस्तों क्योंकि अगर बाय चान्स काजू रह जाता है कोई भी दाना रह जाता है तो हमारी ग्रेवी में नहीं जाना चाहिए हमारी ग्रेवी एकदम सिल्की स्मूध बननी चाहिए सीधा ही आप इस मसाले को डालना और गलती से भी इस मसाले में इस time पर पानी नहीं डालना और मैं तभी आपसे कह रहा था कि अगर आप avoid कर सकते हो तो आप बरफ मठ डालना क्योंकि जितना जादा पानी होगा उतना जादा ही time लेगा इसको पकने हैं यह जो step है दोस्तों बहुत important है यहाँ पर आपको धक कर 10 मिनट तक इस gravy को अच्छे से पकाना है एकदम medium low flame पर बीच में एक बार दोस्तों चला ज़रूर लेना नहीं तो जलने का डर हो जाता है लेकिन 10 मिनट बाद आप खुदी देखना बहुत ही अच्छी बहुत ही बढ़िया texture वाली मकनी gravy बन के तयार हो जाएगी है ना एकदम amazing बस दोस्तों अब simple सी चीज़े रहती है लेकिन end में एक कमाल करके दिखाऊंगा आपको आप अभी यहाँ पर फिलहाल chicken डाल देना चिकन के साथ साथ गरम masala डालना भुन के कसूरी मेथी डालना साथ में आधा चमच यह है इलाइची का पाउडर यह ज़रूर डालना कहीं बार मैंने देखा है कि लोग चीनी डाल देते हैं चीनी दोस्तों बहुत ज़्यादा मिठास दे देती है और मीठा मीठा बटर चिकन थोड़ी इच्छा लगता है आप यहाँ पर या तो हनी डालना या मेरी तरह टमाटो केचप डाल देना दो चमच काफी होगी बहुत ही बड़िया बालन्स बन जाएगा इस ग्रेवी का और अब दोस्तों ग्रेवी बहुत ही गाड़ी गाड़ी हो चुकी है तो उसको बालन्स आउट करने के लिए आप यहाँ पर गरम पानी डाल देना एक कप के आसपास चारो ग्रेवी तो पूरी बन गई है जो मलाई आती है वो डाल सकते हो इसको अच्छे से आप मिलाना और फिर ये डालना दोस्तों ये है एक बड़ा चम्मच सर्सो का तेल कच्चा सर्सो का तेल दोस्तों डालना है और सच में बहुत ही अलगी फ्लेवर आने लग जाएगा इस बटर चिकन की ग्रेवी का फिर आप यहाँ पर एक कटोरी रखना इसके बीच ओ बीच और एक डाल चीनी लेना उसको अच्छे से जलाना और सीधा ही कटोरी के उपर रख के उसमें थोड़ा सा देशी ही डाल देना बेसिकली दोस्तों इस कोल्ड स्मोक की टेकनीक से पूरी बटर चिकन की जो ग्रेवी है उसमें धुएं का फ्लेवर आ जाएगा और वो जो तंदूरी टेस्ट है वो बिलकुल बालेंस आउट हो जाएगा और मैं गारेंटी देता हूँ जब आप ये बटर चिकन बनाओगे न घर में सब बहुत कुछ हो जाएगे चिकन एकदम सॉफ्ट होगा ग्रेवी के एकदम अंदर तक फ्लेवर होगा दोस्तों आप ये दोस्तों बना कर देखना एक्सिलेंट रेसिपी है दोस्तों सर्दियों में टमाटर सस्ते आते हैं तो बटर चिकन तो बहुत अच्छा लगता है लेकिन सर्दियों में पालक चिकन यानि की साग वाला चिकन और भी अच्छा लगता है दोस्तों उसकी बड़िया सी रेसिपी के लिए आप ये वाली वीडियो देखना आपको बहुत पसंद आएगी